आप तेक रहे हैं लाइफ टूड़े नीज आपकी बुलंद आभाज सिंग्रोली जिले में यह मानने नियम है कि किसी बारदाद में परिजनों की बात को महत्त दिया जाए और पहले पुलिस को उसी दिशा में कारवाई करनी होती है माना पुलिस के अपने नियम है इसी के चलते जहां मिर्तिका के परिजन चिला चिला कर हत्या किये जाने की बात कह रहे है वहीं माना पुलिस उनकी बात ना सुनकर आत्मत्या किये जाने का राग अलाप रही है रजमी लान पहाड़ी निवासी केस साकेत से मिर्तिका रिता कुमारी की शादी 14 मई 2019 में हुई थी मिर्तिका युवती की माता का आरोप है कि दहेच को लेकर सस्वाल पक्षवाले नाखुष थे और बराबर मारपीट किया करते थे दामाद बाउन के घरबालों ने मिलकर हमारी बेटी के साथ बलतकार किया उसके बाद गला दबाकर मौत के घाट उतार दिया है मिर्तिका के माता अनुसार आरोपी दामात केश कुमार मिर्तिका की साथ देवर चचेरे भाई ससुर बड़े दादा एवम जीजा यह सभी ने मिलकर घटना को अंजाम दिया है मिर्तिका की माता का गंबीर आरोप है माना थाने में F.I.R. दज नहीं किया गया और पुलिस गाली गलोज देकर भगा देती है और कहती है कि यह मामला आत्मत्या का है जब तक मेडिकल रिपोर्ट नहीं आती तब तक कोई केस F.I.R. दज नहीं होगा और नहीं किसी की गरफतारी की जाएगी सिंग्राणी से लाइफ टूडे नियूस के लिए संबाद दाता उपंद्र दुपे की रिपोर्ट पकाना अच्छा मार दिये हैं इसके बाद मतलब गए उहां मारा थाने में हाँ हमार रिपोर्ट वपर कुछ नहीं लिख रहे हैं मारा थाने में किस से मुलाकात हुई थी आपको तरोगा रहा था तो ती आई रही थी और वह कह रही थी कि अच्छाए दरोगा को नाम पता है कि का राजबूर। राकेश कुमार राजबूर्टूर। बता रही है। वहाँ से आपको गौढ़ी के लोजद देके भगा दिया गया। आपका ऐप आयार नहीं लिखा गया और कुछ ली कर दो एक महिना हों कि आकोनस ओनाइं